नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो सेगमेंट में हम आपको एक ऐसी IAS अधिकारी बनी लड़की की व्यथा और दर्द दिखाने जा रहे हैं, जिसको देखने के बाद आपका दिल भी बोल उठेगा कि तू घर से ही कुछ कर और आप भी कुछ अलग करने की ठान सकते हैं। लेकिन उससे पहले कुछ चंद लाइनें आपके लिए पेश करता हूँ। ताल्लुक कौन रखता है किसी नाकाम से, लेकिन मिले जो कामयाबी सारे रिश्ते बोल पड़ते हैं साहब। मेरी खूबी पे रहते हैं यहाँ अहले जबा खामोश, मेरे ऐबों पे चर्चा हो तो गूंगे भी बोल पड़ते हैं। जी हाँ, ये दास्ता है एक IAS बनी लड़की की। शाम के पाँच बज रहे थे। तपस्या जो अपने कमरे में बैठे IAS के सिलेबस को पढ़ रही थी। जी हाँ, कमरा भी कुछ यूं था कि उसी में गैस रखे हुए थे, उसी कमरे में खाना बनता था और उसी में सोना, क्योंकि तपस्या के घर में केवल एक ही कमरा था। अब जबकि शाम हो चुकी थी तो तपस्या आदतन अपनी किताबों को रखकर खाना बनाने की तैयारी में लग जाती है। दरअसल तपस्या के घर में केवल चार लोग थे, एक उसके पिता जो ऑटो चलाते थे और दो छोटे भाई। इस प्रकार घर की सारी जिम्मेदारी तपस्या के कंधों पर थी। अब रात हो चुकी थी। तपस्या ने अपने दोनों छोटे भाइयों को खाना खिलाकर सुला देती है और पापा के इंतजार में LBSNAA IAS training Mussoorie की वीडियो देखने लगती है। तभी अचानक सुनील, जो कि तपस्या के घर के बगल में रहता था, दौड़ता दौड़ता तपस्या के पास आता है और बोलता है, तेरे पापा को पुलिस वालों ने थाने में बैठा रखा है और पुलिस यह भी नहीं बता रही है कि उन्होंने तेरे पापा को क्यों पकड़ा है। इतना ही सुनते तपस्या घबरा जाती है और अब उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि वह करे तो क्या। देर रात हो चुकी थी और यदि तपस्या सुनील के साथ पापा को छुड़ाने थाने जाती तो उसके छोटे भाई घर पर अकेले हो जाते। लेकिन तपस्या ने दिल पर पत्थर रखकर भाइयों को कमरे में लॉक कर सुनील के साथ थाने जाने को तैयार हो जाती है। तपस्या जैसे ही थाने पहुंचती है, उसकी नजर अपने पापा पर पड़ती है, जिन्हें पुलिस वालों ने इस कदर टॉर्चर कर थर्ड डिग्री दिया था मानो कि वे कोई आतंकी हों। और पिता तपस्या को देख गले लगाकर रोने लगते हैं। तपस्या सुनील के साथ झट ही थानेदार साहब के पास पहुंचती है और पूछती है कि आखिरकार उसके पापा ने क्या किया है और उन्हें इतना क्यों मारा गया है। थानेदार अपनी वर्दी का खौफ दिखाते हुए तपस्या पे भड़क पड़ते हैं, लेकिन तपस्या भी उन आम लड़कियों की तरह नहीं थी। उसे भली भांति मालूम था कि उसके अधिकार क्या हैं। आखिरकार तपस्या थी तो IAS की तैयारी करने वाली लड़की, जिसे पूर्णतः कानून के सामान्य नियम मालूम थे। और इस प्रकार तपस्या थानेदार साहब से फिर से आग्रह करती है कि मुझे यह पूरा जानने का अधिकार है कि आप मेरे पापा को क्यों बंद कर रखे हैं।
इस पर थानेदार तपस्या को धक्के देकर बिना कुछ बताए थाने से बाहर निकलवा देते हैं। तपस्या को कुछ समझ नहीं आ रहा था और वहां कोई यह बताने को तैयार भी नहीं था कि वे उसके पिता को क्यों लेकर आए हैं। तपस्या रोते रोते घर चली आती है, रात बीत जाती है और फिर सुबह IAS की तैयारी करने वाली तपस्या अपने अधिकारों के सहारे अपने में हिम्मत लाकर थाने पहुंचती है। और तपस्या ने अब यह तय कर लिया था कि वह यह जान कर रहेगी कि उसके पिता को पुलिस ने बिना किसी अपराध के कैसे कैद कर सकती है। तपस्या बिना डरे तेजी से थानेदार के पास पहुंच जाती है और बोलती है कि पंद्रह घंटों से अधिक हो चुके हैं, आपने बिना कोई एफआईआर या प्राथमिकी दर्ज किए बिना मेरे पिता को किस आधार पर अपने कस्टडी में रखा है, आप ये कैसे कर सकते हैं। थानेदार के कानों में तपस्या की यह बात पहुंचते ही खलबली मच जाती है और अब तपस्या यहाँ भी नहीं रुकती, बल्कि वह थानेदार को यह भी बताती है कि आप जैसे पुलिस वालों का यह उत्तरदायित्व बनता है कि आप अपराधी को पकड़कर उसके किए गए अपराध की जानकारी दें और अपराधी पर एफआईआर दर्ज करने के 24 घंटे के अंदर जिला मजिस्ट्रेट के सामने पेश करें। तपस्या की यह बात सुनते ही थानेदार गुस्से से लाल हो जाते हैं और तपस्या को आईपीसी की धाराओं की पावर दिखाकर हड़काने की कोशिश करते हैं। तपस्या यह जान चुकी थी थानेदार अपनी पावर का गलत इस्तेमाल कर उसके पापा और उसे फंसा सकता है। अब IAS की तैयारी करने वाली तपस्या हल्की पड़ गई। तभी तपस्या को उसी थाने के एक भले आदमी ने यह बताया कि दरअसल तुम्हारे पापा ने कुछ भी नहीं किया है, कोई अपराध नहीं किया है। उसने बताया कि थानेदार तुम्हारे पापा को सिर्फ इसलिए पकड़ा है क्योंकि पिछले महीने विधायक जी की रैलियों में तुम्हारे पापा की गाड़ी विधायक जी के कुछ लोग ले जाना चाहते थे, लेकिन तुम्हारे पापा ने मना कर दिया था। तो अब जीतने के बाद विधायक जी अपना बदला ले रहे हैं। ये सुनते ही तपस्या जमीन पर गिर जाती है और सोचती है कि इतनी छोटी बात के लिए कोई कैसे पुलिस का गलत इस्तेमाल कर सकता है। उसे भले, उस भले आदमी ने तपस्या को यह भी बताया कि थानेदार ने अभी तुम्हारे पापा के खिलाफ कोई मुकदमा या एफआईआर दर्ज नहीं किया है। यदि थानेदार को कुछ रुपए लाकर दे दो तो वह तुम्हारे पापा को छोड़ देगा। अब तपस्या परेशान हो गई। सुनील के साथ घर जाकर पैसों का इंतजाम में लग जाती है। तपस्या अपनी सेविंग के सारे पैसे निकाल लेती है जो उसने IAS परीक्षा की टेस्ट सीरीज के लिए रखे थे।
और वह झट से थाने पहुंच जाती है और थाने थाने को किसी के माध्यम से, एक करीबी की मदद से थानेदार साहब तक पैसे पहुंचा देती है और थानेदार तपस्या के पिता को वार्निंग देकर छोड़ देता है। बत्तीस घंटे बिना अपराध किए पुलिस कस्टडी में रहे तपस्या के पिता घर आ जाते हैं, लेकिन तपस्या यह समझ समझ गई थी कि उसने अपनी ज़िंदगी का पहला अपराध कर दिया है, वो भी पुलिस थानेदार को रिश्वत देकर। वह बार बार रोती रही कि आखिरकार UPSC की तैयारी में जो कायदे कानून अधिकार संविधान हम पढ़ते हैं, क्या उसका कोई महत्व नहीं। यह सोच तपस्या खूब रोती है और यह ठान लेती है कि एक आदर्श कानून व्यवस्था बनाने के लिए वह IPS बनेगी। उस घूसखोर थानेदार ने तपस्या की जिंदगी को एक अलग दिशा दे दी थी। अब तपस्या UPSC की तैयारी में जोरों से लग जाती है। उसने अपने पिता को यह भरोसा दिलाया कि पापा, आपके खोए हुए सम्मान को मुझे वापस लाना ही है। पिता को यह थोड़ा भी नहीं मालूम था कि IAS IPS बनते कैसे हैं, लेकिन इंटरनेट के इस युग में उनकी बेटी तपस्या को सब कुछ पता था कि तैयारी कैसी करनी है। तपस्या इंटरनेट को अपना गुरु बना लेती है और लगातार छह महीने खुद से तैयारी करती है और खुद को तपस्वी साधु की तरह तैयारी में झोंक देती है। सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन एक चीज़ जो बार बार तपस्या को डराती वह थी कि वह अपने लिखे हुए उत्तर को किससे चेक करवाए, क्योंकि टेस्ट सीरीज के लिए बचाए हुए पैसे तपस्या ने पापा को छुड़ाने के लिए थानेदार को दे दिया था और पापा के पास भी उतना पैसा अब नहीं था कि वह दे सके। ऐसे में तपस्या ने टॉपर्स की कॉपी को लगातार बार बार देखा और उनकी कॉपियों को देखकर अपनी गलती सुधारी और इस तरह से बिना किसी टेस्ट सीरीज को ज्वाइन किए तपस्या UPSC की परीक्षा देती है और एग्जाम में तपस्या की तपस्या रंग लाती है और वह पहले ही प्रयास में UPSC में अच्छी रैंक लाकर इतिहास रच देती है। तपस्या की रैंक इतनी अच्छी थी कि उसे IAS आसानी से मिल सकता था, यानी कि IAS का पद आसानी से मिल सकता था, लेकिन तपस्या ने फॉर्म भरते वक्त अपनी पहली वरीयता, पहली पसंद IPS भरी थी। अब तपस्या IPS तपस्या हो चुकी हैं और जिस थानेदार के कारण तपस्या ने अपनी पहली वरीयता IPS दी थी, ऐसे सैकड़ों थानेदार तपस्या के नीचे काम करते हैं, क्योंकि तपस्या उन थानेदारों की पुलिस कप्तान बन चुकी है। और जिस भी जिले में तपस्या बतौर पुलिस कप्तान जाती हैं, वहां की कानून व्यवस्था का कायापलट कर देती हैं। जी हाँ दोस्तों, उस जिले के कानून व्यवस्था का कायापलट कर देती हैं। दोस्तों, यदि आपको इस वीडियो में, इस वीडियो से यदि आपको कुछ भी सीखने को मिला, यदि आपको लगता है कि आप अपने लक्ष्य के प्रति पूर्णतः समर्पित हैं, तो प्लीज़ लगातार इस सतत प्रक्रिया को बनाए रखें। आपका लक्ष्य आपको आज नहीं तो कल बिल्कुल बिल्कुल और बिल्कुल मिलेगा। दोस्तों, अगर आप कहीं भी किसी भी तरीके से आप परेशान हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को बारीकी से देखिए, समझिए कि तपस्या की लगन किस तरह से थी, उसने कैसे तपस्या की और अपने लगन और अपनी मेहनत से अपने लक्ष्य को प्राप्त किया। दोस्तों, मुझे पूरी उम्मीद है कि यदि आप अपने दिलो जान से अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित होकर पढ़ रहे होंगे तो आज नहीं तो कल वो लक्ष्य आपको बिल्कुल मिलेगा। दोस्तों, हारिए मत, आज से ही लग जाइए, पूरी तरह पूरी मेहनत करके उस लक्ष्य को प्राप्त करिए जिसके लिए आपने अपने सपने बुने हैं। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, अधिक से अधिक शेयर करें। हमारी टीम इस आपसे कुछ नहीं मांगती, बस एक शेयर का बटन दबाएं और जितना हो सके रिकॉर्ड तोड़ इसे शेयर करें। शेयर करेंगे ना? मुझे उम्मीद है आप शेयर करेंगे। चलिए, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार।